नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज की इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और ये क्वेश्चन हर तरह से हर प्रकार के होंगे, यानी कि कुल मिलाकर हम कह सकते हैं miscellaneous क्वेश्चन होंगे। ये जो होंगे history, economics, polity और current affairs से रिलेटेड होंगे और स्टैटिक भी होंगे। ठीक है, यानी कि एक जो क्वेश्चन होने वाला है, जो सेशन होने वाला है, हर तरह से इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, एक से एक अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं अपना क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन है हमारा, न्यूयॉर्क किस नदी के किनारे स्थित है? जो न्यूयॉर्क शहर है या किस नदी के किनारे है? तो आंसर होगा हडसन। ठीक, दूसरा क्वेश्चन है, किसने हुगली को बंगाल की खाड़ी में लूटपाट के लिए अड्डा बनाया था? तो जो पुर्तगाली थे उन्होंने हुगली को बंगाल की खाड़ी में जो था उसको लूटपाट का अड्डा बना रखा था। अगला क्वेश्चन है, इटली के एकीकरण कब हुआ था? इटली का जो एकीकरण था वह कब हुआ था? तो हमारा आंसर होगा अठारह सौ इकसठ ईस्वी में इटली इटली का एकीकरण किया गया था। चलिए अब आगे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, पुरुषों के ओडीआई क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? ठीक, यानी कि 2023 में जो वर्ल्ड कप होने वाला है वनडे, यानी कि 50-50 ओवर का, उसकी मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो हमारा प्यारा भारत जो है इसकी मेजबानी करेगा, यानी कि इंडिया इसकी मेजबानी करेगा। अगला क्वेश्चन है, पुरुषों के टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप 2021 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? यानी कि दो हज़ार ये बीस में होने वाला था नवंबर दिसंबर में, जो कि नहीं हो पाएगा कोरोना वायरस के चलते, तो इसको 2021 में कर दिया गया है और उसकी मेजबानी कौन करेगा? भारत करेगा। लेकिन ये करने वाला कौन था? अगर 2020 में ये होता तो इसकी मेजबानी ऑस्ट्रेलिया करता, लेकिन 2021 में जब चला गया तो इसकी मेजबानी भारत करेगा। और 2021 वाला करने वाला था भारत, लेकिन अब 2000 ये बाईस का जो हो गया ये ऑस्ट्रेलिया करेगा। फिर से एक बार समझते हैं हम, यानी कि 2021 वाला जो है इसकी मेजबानी इंडिया करेगा और ये 2022, यहाँ पे 22 कर लीजिएगा, 2022 का जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप होगा उसकी मेजबानी ऑस्ट्रेलिया करेगा। ठीक, चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 1942 ईस्वी में क्रिप्स मिशन जो था भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो किसी भी राज्यपाल की नियुक्ति हमारे राष्ट्रपति जी करते हैं, जो कि अभी वर्तमान में श्री रामनाथ कोविंद जी हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ था? तो हल्दी घाटी का हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर और महाराणा प्रताप के बीच में ये हुआ था। ठीक, चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है हमारा, 600 टेस्ट विकेट लेने वाले दुनिया के पहले तेज गेंदबाज कौन बन गए हैं? ठीक, ये current affairs के क्वेश्चन है। ठीक, तो हमारा आंसर क्या होगा? जेम्स एंडरसन। पाकिस्तान के खिलाफ मैच में उन्होंने इस कीर्तिमान को हासिल किया। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत में शिक्षा की प्रगति की समीक्षा हेतु विलियम हंटर समिति का गठन किस वर्ष किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा अठारह सौ बयासी ईस्वी में। उसमें भारत का जो वायसराय कौन था? तो लॉर्ड रिपन उस समय भारत का वायसराय था। ठीक, चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, मिल्खा सिंह को और किस नाम से जाना जाता है? तो मिल्खा सिंह को द फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता है। ठीक, और ये क्वेश्चन जो है पूछे जा चुके हैं। चलिए अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट, वीडियो अच्छा लग रहा हो, क्वेश्चन अच्छे लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अधिक से अधिक इसको शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? तो जो माजुली नदी द्वीप है ये विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है और ये असम में है। कहाँ है? असम में। ठीक, और अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे छोटा नदी द्वीप कौन है? तो इसका आंसर हो जाएगा उमानंद। ये कहाँ है? ये भी असम में ही है, यानी कि सबसे बड़ा और सबसे छोटा दोनों कहाँ पे है? असम में। सबसे बड़ा का क्या नाम है? माजुली, और सबसे छोटा का क्या नाम है? उमानंद। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो भारतीय जो संविधान है उसमें टोटल बारह अनुसूचियां हैं। देखिए जब हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था उस समय कितनी अनुसूचियां थी? तो उस समय आठ थी, लेकिन जरूरत के अनुसार इसको बढ़ाकर बारह कर दिया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है, असम की राजधानी शिलोंग से दिसपुर कब हुई थी? ठीक, पहले असम की राजधानी शिलोंग हुआ करती थी, लेकिन बाद में यह दिसपुर हुई। तो यह कब हुई? तो उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में असम की राजधानी शिलोंग से दिसपुर हो गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति बनने वाला प्रथम आसामी कौन था? तो भारत का राष्ट्रपति बनने वाला प्रथम आसानी आसामी डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद थे। ठीक, यहाँ से मैं एक क्वेश्चन आपसे करना चाहूँगा, अगर वीडियो आप देख रहे होंगे तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा कि इस समय यानी कि जब डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद भारत के राष्ट्रपति थे उस समय भारत जब ये बने उस समय भारत की प्रधानमंत्री, भारत के जो प्रधानमंत्री कौन थे, पीएम ऑफ इंडिया उस समय कौन थे? इसका आंसर आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिख कर दीजिए। ठीक, कि जब डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद भारत के राष्ट्रपति बने उसमें भारत के प्रधानमंत्री कौन थे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, इसका आंसर जरूर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में। अगला क्वेश्चन हमारा, किसने अपने आप को बंगाल का शेर कहा था? ठीक, तो लॉर्ड वेलेजली ने अपने आप को बंगाल का शेर माना था, कहा था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। भारत में पिन कोड की शुरुआत कब हुई थी? तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में भारत की पिन कोड, भारत में पिन कोड की शुरुआत की गई थी। चलिए अब आगे क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, टंगस्टन का गलनांक कितना होता है? तो टंगस्टन का गलनांक चौंतीस सौ बाईस डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान संशोधन का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ का संबंध संविधान संशोधन से है। अगला क्वेश्चन है, प्रेमचंद का मूल नाम क्या था? बहुत ही बड़े राइटर हैं और इनका जो मूल नाम था क्या था? तो हमारा आंसर हो जाएगा धनपत राय इनका मूल नाम था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। अगला क्वेश्चन है हमारा, ताजमहल का वास्तुकार कौन था? तो हमारा आंसर होगा उस्ताद अहमद लाहौरी जो था ताजमहल का वास्तुकार था। अगला क्वेश्चन है हमारा, उपनिषद का फारसी में अनुवाद किस मुगल बादशाह ने कराया था? तो शाहजहां ने उपनिषद का फारसी में अनुवाद कराया था। ठीक, शाहजहां का जो पिता था वो जहांगीर था, इस बात को याद रखिएगा। जहांगीर का पिता कौन था? तो जहांगीर का पिता अकबर था। अकबर का पिता कौन था? इसका पिता हुमायूं था। हुमायूं का पिता कौन था? बाबर था। ठीक, इस बात को भी आप याद रख सकते हैं। और शाहजहां का बेटा कौन था? तो शाहजहां का बेटा कहा जा सकता है कि मुगल साम्राज्य में सबसे जो खचरा शासक था, यानी कि औरंगजेब, औरंगजेब जो था इसका पुत्र था। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारा, गद्दर पार्टी का मुख्यालय कहाँ था? तो गद्दर पार्टी का जो मुख्यालय था वो सैन फ्रांसिस्को में गद्दर पार्टी का मुख्यालय था। ठीक, तो दोस्तों ये रहा हमारा ओवरऑल आज का सेशन, जिसमें टोटल 25 क्वेश्चन थे और पच्चीसों क्वेश्चन miscellaneous प्रकार के थे, जिसमें current affairs से लेके इतिहास, polity हर तरह से संबंधित है ये। तो उम्मीद है आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अधिक से अधिक लोगों को शेयर कीजिए, क्योंकि ये चैनल नया है, अभी इस पर उतने लोग नहीं जुड़े हैं, तो आप लोग लोगों तक शेयर कीजिएगा तभी वे जुड़ पाएंगे। तो चलिए इस वीडियो के लिए इतना ही, बाय, टेक केयर, नमस्कार।